हेलो दोस्तों, BSTC और बीएड इंटर्नशिप को लेकर के काफ़ी सारे आपके डाउट्स हैं, सभी डाउट्स को इस वीडियो में दूर करेंगे। कब से आपकी इंटर्नशिप शुरुआत होने वाली है और क्या-क्या प्रोसेस रहेगी, सभी डाउट्स को लेकर के आज के पेपर में जो अपडेट्स आई हैं उन सभी को इस वीडियो में इंक्लूड करते हुए सारी जानकारी आपके साथ में शेयर करेंगे। तो वीडियो को हमेशा की तरह पूरा देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए डीएलएड बीएड से जुड़ी नई नई अपडेट्स के लिए। सबसे पहले आप देखिए, अर्धवार्षिक से पहले आपके बीएड सेकेंड ईयर की इंटर्नशिप शुरू होने वाली है। पिछले वीडियो में मैंने आपको ये बात तो बता दी थी कि चार सप्ताह की इंटर्नशिप होएगी फर्स्ट ईयर में और सोलह सप्ताह की इंटर्नशिप होएगी सेकेंड ईयर में। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और वर्किंग डेज़ की अगर बात करें, वर्किंग डेज़ कितने होते हैं, तो फर्स्ट ईयर में चौबीस वर्किंग डेज होते हैं और सेकेंड ईयर में नाइन्टी सिक्स वर्किंग डेज होते हैं। तो ये कुछ बातें आपको बेसिकली ध्यान में रखनी होती है। और आपका जो फॉर्म है इंटर्नशिप को लेकर के, वो इंटर्नशिप सारा दर्पण पोर्टल पर भरा जाएगा, जिसकी जानकारी मैं आगे आने वाले वीडियोज में जैसे आपके फॉर्म शुरू होंगे तो फिर हम फॉर्म भर करके सारा प्रोसेस भी जानेंगे। अब यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन देखिए कि अर्धवार्षिक से पहले बीएड सेकेंड ईयर की इंटर्नशिप शुरू होएगी, तो अर्धवार्षिक परीक्षाएं कब होंगी? दिसंबर में, और दिसंबर से पहले ही बीएड के सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स की इंटर्नशिप शुरुआत हो जाएगी। इसके बारे में जयपुर वाले पेपर में, दैनिक भास्कर में, और साथ में ही यहाँ पर जो अपडेट आई है वो आई है यहाँ पर कोटा वाले पेपर में, आप देखेंगे दैनिक भास्कर में, तो यहाँ पर इन दोनों में अपडेट्स आई है इंटर्नशिप को लेकर के। तो यहाँ पर देखिए कोटा वाला जो अपडेट है इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल में बात करी गई है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि प्रथम वर्ष में जो इंटर्नशिप है और सेकेंड ईयर की इंटर्नशिप है, सभी को लेकर के यहाँ पर बात करी गई है। जिसमें देखिए मेनली क्या बताया है कि दिसंबर में अर्धवार्षिक परीक्षाएं होंगी, तो उससे पहले ही बीएड सेकेंड ईयर की प्रशिक्षणार्थियों की सोलह सप्ताह की इंटर्नशिप शुरुआत हो जाएगी। प्रथम वर्ष के अभ्यर्थियों को चार सप्ताह की इंटर्नशिप करनी होगी। और फर्स्ट ईयर में इंटर्नशिप कब मिलेगी उसके बारे में भी यहाँ पर देखिए अलग से डीएलएड फर्स्ट ईयर वालों के लिए मेंशन किया गया है। तो प्रथम वर्ष के प्रशिक्षणार्थियों को इंटर्नशिप अगले साल मार्च में शुरुआत होएगी। और यहाँ पर बीएड का जो नया सेशन है, बीएड का नया सेशन वाले अभी जिनकी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं और थर्ड लिस्ट अभी कल परसों में ही जारी हो रही है, तो फिर उनकी जो इंटर्नशिप है वो भी मार्च के लगभग ही होएगी। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। फर्स्ट राउंड जो है आपका वो यहाँ पर पहले चरण की जो इंटर्नशिप है अक्टूबर के, दूसरे चरण की जो है वो दिसंबर में यहाँ पर शुरुआत होएगी। पहले चरण के लिए स्कूल चॉइस पाँच से पंद्रह अक्टूबर तक भरा जाएगा। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में ये सारी इन्फॉर्मेशन बता दी थी कि पाँच से पंद्रह अक्टूबर के बीच में फर्स्ट राउंड के अंदर फॉर्म भरे जाएंगे, जिनमें सेकेंड ईयर वालों को फॉर्म फिल करना है, सेकेंड ईयर के बीएड वालों को। और स्कूलों को जो आवंटन है वो पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच में हो जाएगा। जैसे आपके फॉर्म की शुरुआत होती है मैं आपको बताऊंगा फॉर्म कैसे भरना है। मोबाइल से आप आसानी से फॉर्म फिल कर पाएंगे, कोई भी फीस इसकी नहीं लगती है फॉर्म फिल करने की। आपको अपने आसपास की पंद्रह स्कूलें चूज़ करनी होती है इंटर्नशिप के लिए। पंद्रह अपने आसपास के स्कूलों का पता कैसे लगाना है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बाहर कहीं पर कोचिंग कर रहे हैं या फिर कॉलेज एरिया में ही रह रहे हैं, वहाँ पर रूम लेकर के और वहीं पर इंटर्नशिप लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको स्कूलों का पता कैसे लगाना है, क्योंकि आप वहाँ के स्कूलों के बारे में नहीं जानते हैं, तो वहाँ के जहाँ पर आप रह रहे हैं वहाँ के आसपास के एरिया की इंटर्नशिप स्कूलें आप कैसे सर्च कर पाएंगे, सारी प्रोसेस हम स्टेप टू स्टेप आगे आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे। तो चैनल के साथ में जुड़े रहना है। नए स्टूडेंट सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करके रखें, ताकि आपके लिए इंपॉर्टेंट जैसे ही वीडियोज़ आएँ तो आप उन्हें देख करके अपने डाउट्स दूर कर सकें।
मेनली आपको ये ध्यान रखना है कि अपने चैनल पर BSTC और बीएड से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करी जाएगी, हर एक नई अपडेट के बारे में बात करी जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। यहाँ पर आप देखिए इंग्लिश मीडियम स्कूलों में इंटर्नशिप को लेकर के भी काफ़ी सारे डाउट्स थे, तो इंटर्नशिप के लिए बीएड के वे अभ्यर्थी ही आवेदन के पात्र होंगे जिन्होंने यूजी अंग्रेजी मीडियम से किया है। इंग्लिश मीडियम स्कूल में कौन इंटर्नशिप ले सकेगा? जिन्होंने अंग्रेजी मीडियम से इंग्लिश लिटरेचर वगैरह जो सब्जेक्ट हैं तो वो जिनके पास हैं। प्रशिक्षणार्थियों का माध्यम जांच करके शाला दर्पण पोर्टल पर आवेदन करना होगा। वहीं जिन स्कूलों में शिक्षकों के पद अधिक रिक्त हैं वे इंटर्नशिप के लिए प्राथमिकता से आवंटित किए जाएंगे। इंटर्नशिप के दौरान प्रथम वर्ष के अभ्यर्थियों को अधिकतम दो दिन, सेकेंड ईयर के अभ्यर्थियों को सात दिन का अवकाश होगा। छुट्टियों को लेकर के भी काफ़ी सारे डाउट्स रहते हैं कि इंटर्नशिप के बीच में कितनी छुट्टियां रहेंगी। तो मेनली जो ऑफिशियली तौर पर अगर हम बात करें तो फर्स्ट ईयर में दो दिन की छुट्टी आप ले सकते हैं और सेकेंड ईयर में सात दिन का अवकाश आप ले सकते हैं। अवकाश की गणना कुल कार्य दिवस में नहीं होएगी। तो ये सारी बात आपको ध्यान रखना है कि कार्य दिवस अगर आपका फर्स्ट ईयर में चौबीस है तो चौबीस के अलावा दो दिन का आप अवकाश लेते हैं तो चौबीस आपको वर्किंग डे कंप्लीट ही करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने दो दिन छुट्टी ले ली तो आपको बाईस दिन की इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ऐसा नहीं करना है। कंप्लीट आपको चौबीस वर्किंग डे ज्वाइन करने से लेकर के आप जब रिलीव होएंगे तो वहाँ तक दोनों के बीच में आपको चौबीस दिन देख लेने हैं और चौबीस वर्किंग डे देखना है। संडे वगैरह या फिर कोई छुट्टी आ गई है तो वो सारी चीज़ें काट करके आपको देखना है। पिछली बार भी कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जिनको तेईस दिन में ही इंटर्नशिप के लिए रिलीव कर दिया या फिर बीस बाईस दिन पर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को रिलीव किया गया, इंटर्नशिप कंप्लीट का सर्टिफिकेट दिया गया। तो ऐसा आपको गलती नहीं करनी है। आपको ये ध्यान रखना है कि जिस दिन आपने ज्वाइन करा है उस दिन से लेकर के जब आप इंटर्नशिप कंप्लीट होने का सर्टिफिकेट आपको मिल रहा है तो वो सारे वर्किंग डेज आपके जो प्रेजेंट हो गए रजिस्टर में, तो वो सारी प्रेजेंट काउंट करनी है। ऑफिशियल पोर्टल पर भी आपका डेली डेली अपडेट होता रहेगा शाला दर्पण पोर्टल पर, तो वो भी आप स्कूल के प्रिंसिपल सर से बात करके वो सारी चीज़ें भी अपडेट आप देखेंगे कि आपका फर्स्ट ईयर में अगर आप हैं तो चौबीस दिन कंप्लीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, अगर आप सेकेंड ईयर में हैं तो छियानवे दिन आपके वर्किंग डे हो रहे हैं या नहीं हो रहे, तो वो आपको ध्यान में रखना होगा। जिनकी जानकारी भी हम आगे आने वाली वीडियो में और अधिक डिटेल से बात करते रहेंगे, तो चैनल के साथ में जुड़े रहना है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। I hope मैंने आपके सारे डाउट्स को दूर करने की कोशिश करी है। फिर भी कोई डाउट समस्या आपकी बचती है तो कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में उस पर डिस्कशन करने की पूरी कोशिश करेंगे। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thank you for watching this video.